नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के इक्कीस हजार प्राथमिक व मध्य विद्यालयों में तैयार होंगे रीडिंग जोन। राज्य के इक्कीस हजार प्राथमिक व मध्य विद्यालयों में रीडिंग जोन डेवलप करने की योजना तैयार की गई है। पायलट प्रोजेक्ट के तहत पहले चरण में राज्य के एक हजार विद्यालयों को चिन्हित कर वहां मौजूद संसाधनों के सहारे रीडिंग जोन डेवलप किया गया है। बता दें, जहां बच्चों को रूटीन क्लासेस के बाद पठन पाठन में रुचि बढ़ाने के लिए एक्स्ट्रा क्लासेस और पुस्तकें उपलब्ध कराई जाएगी। इसके लिए विद्यालय के शिक्षकों को शिक्षा सचिव के द्वारा दिशा निर्देश भी दिया गया है ताकि बच्चों में रीडिंग हैबिट को बढ़ावा दिया जा सके। यदि सब कुछ ठीक ठाक रहा तो बेशक इसे सभी इक्कीस हजार विद्यालयों में लागू किया जाएगा। इसके लिए बाकायदा टीम का गठन भी किया गया है और विद्यालयों में बच्चों को प्रोत्साहित भी किया जा रहा है। राज्य में मौसम बदल चुका है। मानसून की सक्रियता ने आमजन को गर्मी से राहत दी है। राजधानी रांची समेत आसपास के पाँच जिलों में बारिश हुई। राजधानी रांची में एक दिन में चार मिलीमीटर बारिश हुई है। बता दें, रांची और उसके आसपास के जिलों में मानसून आने के पंद्रह दिनों के बाद झमाझम बारिश हुई। मौसम केंद्र का पूर्वानुमान है कि अगले एक से दो दिनों तक इसी तरह का मौसम रहेगा। गौरतलब है कि मानसून के आने के बाद से राजधानी में कहीं कहीं हल्की बारिश हो रही है। बादल मौसम का असर राजधानी के जनजीवन पर भी दिखा है। सीएम Hemant 5 जुलाई को Jharkhand की नई सोलर पॉलिसी को करेंगे लॉन्च। Jharkhand के सीएम हेमंत सोरेन ने 5 जुलाई को राज्य की नई सोलर पॉलिसी लॉन्च करेंगे। साल 2027 तक Jharkhand में निजी और सार्वजनिक क्षेत्र की भागीदारी से 4000 मेगावाट बिजली और ऊर्जा से उत्पादन करने का लक्ष्य रखा गया है। इसे लेकर नई सोलर पॉलिसी बनाई गई है। इसके तहत सौर ऊर्जा में निवेश के लिए कई प्रावधान किए गए हैं ताकि निवेशक आकर्षित हो सके। वहीं घरों में solar roof top solar power plant लगाने पर भी सब्सिडी का प्रावधान किया गया है। बता दें, राज्य में तीन लाख वार्षिक आय वाले लोगों को अपने घर में तीन किलोवाट तक का सोलर प्लांट लगाने पर साठ प्रतिशत सब्सिडी दी जाएगी, जबकि तीन से दस किलोवाट का सोलर प्लांट लगाने पर अस्सी फीसदी सब्सिडी का प्रावधान किया गया है। द्रौपदी मुर्मू 4 जुलाई को आएंगी Jharkhand. राष्ट्रपति चुनाव में एनडीए की प्रत्याशी द्रौपदी मुर्मू 4 जुलाई को Jharkhand आ रही हैं। इस दौरान जीत सुनिश्चित करने को लेकर बीजेपी, आजसू समेत अन्य पार्टी के नेताओं से भी मिल सकती हैं। द्रौपदी मुर्मू के Jharkhand आगमन की खबर मिलते ही Jharkhand बीजेपी ने तैयारी शुरू कर दी है। बता दें कि द्रौपदी मुर्मू का Jharkhand से नाता रहा है। वहीं राष्ट्रपति चुनाव में दूसरे प्रत्याशी यशवंत सिन्हा का भी Jharkhand से नाता रहा है। 24 जून को राष्ट्रपति पद का नामांकन करने के बाद द्रौपदी मुर्मू पहली बार Jharkhand आ रही हैं। इनका Jharkhand से गहरा नाता रहा है।
छह साल के विवान ने बनाई एक सौ उनतीस painting, India book of record में नाम दर्ज। होनहार बीरवान के होत चिकने पात मुहावरे के चरितार्थ कर रहे Ranchi के छह वर्षीय विवान शौर्या, उन्होंने अपनी विलक्षण सृजनात्मक प्रतिभा के बल पर इतनी छोटी उम्र में अपना नाम इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड 2022 में दर्ज करा लिया है। बता दें, उनके नाम यह रिकॉर्ड सबसे कम उम्र में एक सौ उनतीस पेंटिंग बनाने के लिए दर्ज हुआ है। विवान ने बड़े आकार ए थ्री या उससे बड़े आकार के पेपर पर एक सौ उनतीस पेंटिंग ऑयल पेस्टल रंगों द्वारा बनाई है और साथ ही साथ पेंटिंग बनाते हुए सभी वीडियो भी बनाया है। Jharkhand सचिवालय में स्टेनोग्राफर का आवेदन शुरू। Jharkhand सचिवालय स्टेनोग्राफर सेवा संवर्ग में खाली पड़े चार सौ बावन पदों पर नियुक्ति के लिए इच्छुक अभ्यर्थी द्वारा ऑनलाइन आवेदन जमा किया जा रहा है। अभ्यर्थी 27 जुलाई की मध्य रात्रि तक ऑनलाइन आवेदन जमा कर सकेंगे। वहीं 30 जुलाई के मध्यरात्रि तक परीक्षा शुल्क का भुगतान किया जा सकेगा। बता दें, फोटो व हस्ताक्षर अपलोड कर समर्पित ऑनलाइन आवेदन का प्रिंट आउट लेने के लिए 2 अगस्त तक लिंक उपलब्ध रहेगा। ऑनलाइन आवेदन पत्र में नाम, जन्म तिथि, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर को छोड़कर किसी भी अशुद्ध प्रविष्टियों को संशोधन करने के लिए 3 अगस्त से 5 अगस्त की मध्यरात्रि तक पुनः लिंक उपलब्ध कराया जाएगा। जेपीएससी के चयनित प्रतिभागियों को सीएम Hemant 8 जुलाई को बांटेंगे नियुक्ति पत्र। सातवीं से लेकर दसवीं जेपीएससी के चयनित प्रतिभागियों को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन आगामी 8 जुलाई को नियुक्ति पत्र सौंपेंगे। राज्य सरकार द्वारा कार्यक्रम का आयोजन कर दो सौ बावन सफल प्रतिभागियों को नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। बता दें, नौ चयनित अधिकारियों की संख्या अधिक होने की वजह से प्रोजेक्ट भवन की जगह अन्यत्र समारोह का आयोजन किया जाएगा। Ranchi में 11 जुलाई को लगेगा भर्ती कैंप, सीएम Hemant 1000 को देंगे नियुक्ति पत्र। राजधानी Ranchi में 11 जुलाई को भर्ती कैंप लगाया जा रहा है। एक कैंप Ranchi के मोराबादी मैदान में आयोजित होगा, जिसमें 1000 से अधिक लोगों को नियुक्ति पत्र देने का लक्ष्य रखा गया है। सीएम Hemant खुद लोगों को नियुक्ति पत्र देंगे। श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण विभाग इसकी तैयारी में जुटा हुआ है। हालाँकि कोरोना गाइडलाइन की वजह से इस आयोजन में कुछ प्रशासनिक अड़चने भी हैं। विभाग ने Ranchi डीसी से भर्ती कैंप के लिए अनुमति मांगी है। Jharkhand के सरकारी विभागों में साढ़े तीन लाख पद खाली। Jharkhand के सरकारी विभागों कर्मचारियों की भारी संख्या है। राज्य के सभी सरकारी विभागों में स्वीकृत नियमित पदों में से साढ़े तीन लाख पद खाली हैं। इनमें सबसे ज़्यादा पद शिक्षा विभाग में खाली है। बता दें, सरकारी आंकड़ों के अनुसार प्राथमिक व माध्यमिक शिक्षा के क्षेत्र में शिक्षकों सहित अन्य कर्मचारियों के खाली पड़े पद सरकार के कुल खाली पदों का साठ पॉइंट नौ सात प्रतिशत है। वहीं प्राथमिक व माध्यमिक शिक्षा के क्षेत्र में खाली पड़े इन पदों के मद्देनजर राज्य में प्राथमिक व माध्यमिक शिक्षा के स्तर का आकलन किया जा सकता है। विधि व्यवस्था को नियंत्रित करने वाला गृह विभाग रिक्तियों के मामले में दूसरे नंबर पर है।
देवघर से कोलकाता की फ्लाइट के पहले यात्री गोड्डा के देवव्रत झा। देवघर एयरपोर्ट से आगामी 12 जुलाई को देवघर कोलकाता की फ्लाइट के पहले यात्री गोड्डा निवासी देवव्रत झा होंगे। देवव्रत झा शाम चार बजे कोलकाता के लिए रवाना होने वाली पहली फ्लाइट के यात्री हैं। बता दें वे अहमदाबाद में इनकम टैक्स अफसर हैं। उनके माता पिता गोड्डा में रहते हैं। जानकारी के अनुसार वे कोलकाता बराबर गोड्डा आते जाते रहते हैं। अब देवघर से फ्लाइट शुरू हो जाने से उन्हें काफ़ी सहूलियत होगी। गिरिडीह की दो महिलाओं को बोलेरो में बैठाया, दुष्कर्म कर छोड़ हुए फरार। दो महिलाओं को लिफ्ट देने की बात कहकर बोलेरो में बैठाने और दुष्कर्म कर छोड़ने का मामला प्रकाश में आया है। घटना की जानकारी मिलने के बाद पुलिस मामले की छानबीन में जुट गई है। वहीं महिलाओं को मेडिकल जांच के लिए सदर अस्पताल भेज दिया गया है। मामले की पड़ताल के लिए एसडीपीओ अनिल कुमार सिंह दल बदल समेत बेगाबांध थाना पहुंचे हैं। जानकारी के अनुसार गिरिडीह के गांवा और सरिया के रहने वाली दो महिलाएं अपना इलाज कराने देवघर स्थित एम्स गई हुई थी। पीएम मोदी के आगमन को लेकर देवघर में तैयारी तेज। 12 जुलाई को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के देवघर आगमन को लेकर तैयारी तेज हो गई है। विभिन्न चौक चौराहों पर पीएम मोदी के स्वागत के लिए बड़े बड़े होर्डिंग्स सजे लगे हैं। टावर चौक पर दो तीन जगहों पर होर्डिंग्स लग भी गए हैं। वहीं सभी सड़कों के काम में भी तेजी आ गई है। एयरपोर्ट रोड में पांडे दुकान से लेकर कुंडा मोड़ तक लगभग दो किलोमीटर लंबी सड़क का काम महज 24 घंटे में पूरा कर लिया गया। इसके अलावा प्रधानमंत्री की जनसभा को लेकर देवघर कॉलेज में साफ सफाई और लेवलिंग का काम भी शुरू हो गया है। मुख्य सचिव के देवघर विजन के बाद प्रधानमंत्री के आगमन की तैयारी में जिला प्रशासन रेस हो गया है। धन्यवाद।